हेलो फ्रेंड्स, मैं राशिद अली एक बार फिर आपका आपके अपने चैनल POLYTECHNIC CLASSES में स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, जैसा आपको पता है bteup बोर्ड का जो एग्ज़ाम पैटर्न है वो बिल्कुल डिफरेंट हो गया, बिल्कुल चेंज हो गया है, क्योंकि आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होने वाला है और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो उसी को टारगेट करते हुए उसी क्रम में हम क्या कर रहे हैं, अपना मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सेशन लेकर आए हैं। तो ये हमारी जो सीरीज है वो MCQs बेस्ड सीरीज होने वाली है और इसमें हम पूरा chapter chapter wise, topic wise पूरे सिलेबस को, पूरे कोर्स को, आपके पूरे जो सब्जेक्ट है उसको कवर करेंगे फ्रेंड्स। एग्जाम से पहले हम इसी मंथ में, विद इन मंथ हम क्या करेंगे, इस चैप्टर को, आपके इस पूरे सिलेबस को आपको कंप्लीट करेंगे। साथ ही साथ जो आपके और सब्जेक्ट हैं जैसे टीडीपी हो गया आपका, एनर्जी कंजर्वेशन हो गया, तो उसको भी हम कवर करेंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने साथियों के साथ इसको जरूर शेयर कर लीजिएगा, क्योंकि आपको पता है फ्रेंड्स कि जो आप अभी मार्केट का हाल है, तो मार्केट का हाल कुछ इस तरह है कि आपके जो MCQs क्वेश्चन है POLYTECHNIC के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो अवेलेबल नहीं है मार्केट में। तो बहुत सारे बच्चों की ये समस्या है फ्रेंड्स, तो अगर आप उनके साथ इसको शेयर कर देंगे तो उनकी I think ये समस्या दूर हो सकती है। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स स्टार्ट करने से पहले एक आपको एक छो, छोटा सा संदेश देना चाहते हैं फ्रेंड्स। अगर आप हमारे इस pdf जो वीडियो है उसका pdf प्राप्त करना चाहते हो तो हमारे telegram group को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। telegram group का लिंक जो है हमने हमने इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दिया है। और साथ के साथ हम telegram group पर जो अपना शेड्यूल है, लेक्चर का शेड्यूल है, क्लास की डिटेल्स वगैरह, वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन हम वहाँ डालते रहते हैं, तो आप जरूर उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स आज का सेशन। फ्रेंड्स हम इससे प्रीवियस लेक्चर में ट्वेंटी क्वेश्चन जो थे वो उसको कवर कर चुके हैं थर्मल पावर प्लांट के। तो अगेन हम क्या करने वाले हैं, आज जो बचे हुए क्वेश्चन है ट्वेंटी क्वेश्चन आज हम फिर लेकर आए हैं। पार्ट नंबर टू है हमारा MCQs का और हमारा सब्जेक्ट क्या है, पीपी Power Plant Engineering है। फ्रेंड्स अगर मैं बात करूं कि जो आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है या मुझको जितने भी लग रहे हैं कि जो आ सकते हैं उन सबको मैं यहाँ पर इंक्लूड कर रहा हूँ और साथ के साथ मैं एक क्वेश्चन के साथ उससे रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट बनने वाले हैं वो सारे के सारे मैं यहाँ पर डिटेल में डिस्कस कर लेता हूँ, जिससे क्या हो कि आप किसी भी तरह से कोई भी क्वेश्चन देने के लिए बिल्कुल परफेक्टली तैयार हो जाएं। तो फ्रेंड्स देख लीजिए हमारा जो चैप्टर नंबर वन है, चैप्टर नंबर वन आपको पता है थर्म थर्मोडायनामिक्स है या फिर थर्मोडायनामिक्स साइकिल बोल लो या थर्मल पावर प्लांट बोल लीजिए। तो हम वो कंबाइन पूरे को कवर कर रहे हैं। तो पहला चैप्टर जो है वो हमारा थर्मल पावर प्लांट है, तो थर्मल पावर प्लांट से ट्वेंटी हम क्वेश्चन कल कर, कवर कर चुके हैं और ट्वेंटी क्वेश्चन आज हम कवर करने वाले हैं। उसके बाद हम अगर क्वेश्चन बचेंगे तो और लेकर आएंगे, नहीं तो हम क्या करेंगे फ्रेंड्स आपका सेकंड चैप्टर स्टार्ट करा देंगे। और हम क्या कर रहे हैं फ्रेंड्स, आपके चैप्टर से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको पहले कवर करेंगे सारे चैप्टर से, फिर उसके बाद हम क्या करेंगे लास्ट में हम आपके कुछ ऐसे सेशन रखेंगे जिसमें आपके पूरी बुक से आपके MCQs आएँ। तो पहले तो हम क्या कर रहे हैं one by one chapter wise निपटा रहे हैं, चैप्टर वाइज और जो आपका टॉपिक वाइज है उसको निपटा रहे हैं। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे कंबाइन पूरे सब्जेक्ट का MCQs लेकर आएंगे। तो फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, पहला क्वेश्चन पढ़ लीजिए। पहले क्वेश्चन में कहा गया है थर्मल पावर प्लांट में वाटर का प्रेशर को किसके द्वारा विकसित करते हैं? फ्रेंड्स मैं एक चीज़ बता दूं कि बहुत सारे बच्चों की ये क्वेरी रहती है कि सर इंग्लिश में कराइए, हिंदी में कराइए, इंग्लिश में कराइए, हिंदी में कराइए। तो मैं उसको देखते हुए फ्रेंड्स मैंने क्या किया है, इसको मैंने बहुत अतरंग भाषा में लिखा हुआ है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में मैंने इसलिए इसको लिखा है कि बच्चे क्या करते हैं इंग्लिश हिंदी इंग्लिश हिंदी। तो फ्रेंड्स मैंने बोथ लैंग्वेज में मैंने इसमें लिखने की कोशिश की है, जिससे क्या हो कि बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिल सके या बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा इसको समझ पाएँ। तो आप इसको मैनेज कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स जैसे क्वेश्चन नंबर वन है, क्वेश्चन नंबर वन में क्या कहा गया, कहा गया थर्मल पावर प्लांट में वाटर का प्रेशर को किसके द्वारा विकसित करते हैं, मतलब किसके, किस उपकरण के द्वारा या किस डिवाइस के द्वारा उसको विकसित किया जाता है, डेवलप किया जाता है। तो ऑप्शन ए है आपका कंडेंसर। फ्रेंड्स ऑप्शन ए हो गया आपका कंडेंसर, ऑप्शन बी हो गया आपका सुपर हीटर, ऑप्शन सी हो गया आपका feed water pump, option D है आपका टरबाइन। तो फ्रेंड्स आपको पता है जो वाटर का प्रेशर है तो उस वो किसके द्वारा आप डेवलप कर, कराते हो या फिर किसके द्वारा उसको विकसित किया जाता है। तो आई थिंक आप इसका आंसर दे सकते हैं। तो आपको पता है कि जब आप वाटर को पंप के द्वारा सक करके और बॉयलर में भेजते हैं तो उसका प्रेशर इंक्रीज कराया जाता है, मतलब with the help of pump. जब हम वाटर फीड पंप के से उसको सक करते हैं अपने प्लांट में वाटर को, तो उस पर क्या होता है, प्रेशर हाई हो जाता है या प्रेशर को इंक्रीज किया जाता है। तो आंसर आपका सी सही होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो आंसर आपका सी होगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, थर्मल पावर प्लांट में बॉयलर में यूज होने वाले वाटर का पीएच होता है। फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं लेकर आया हूँ ये, और इनमें से आपके एग्जाम में ज़रूर पूछे जाएंगे, तो आप लास्ट तक बने रहिएगा और इसको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चों की ये समस्या है, उनको मार्केट में जो क्वेश्चन है वो नहीं अवेलेबल हो पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स देख लीजिए सेकंड क्वेश्चन क्या है आपका, थर्मल पावर प्लांट में बॉयलर में यूज़ होने वाले वाटर का पीएच होता है। ऑप्शन ए है यूनिटी, यूनिटी तो वैसे नहीं होना है फ्रेंड्स, गलत हो गया पहला ही। <clears throat> सेकंड है आपका सेवन, पीएच वैल्यू सेवन हो बोला जा रहा है। अगर हम सी की बात करें तो सी में बोला गया है सेवन से थोड़ा ज़्यादा। डी है ऑप्शन आपका टेन। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि आपका जो थर्मल पावर प्लांट में जो वाटर यूज़ किया जाता है तो उस वो हल्का सा क्षारीय होता है, बेस कुछ बेस फॉर्म रहता है उसका फ्रेंड्स। तो अगर हम क्षारीय की बात करें तो क्षारीय का जो पीएच वैल्यू होता है वो सात से कुछ ज़्यादा होता है, तो आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा फ्रेंड्स।
नेक्स्ट पर आ जाइए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या बोल रहा है, फॉर द प्रॉपर कंबशन, मतलब उचित दहन के लिए, फॉर द प्रॉपर कंबशन या उचित दहन के लिए थर्मल पावर प्लांट में कौन सा उपकरण यूज करते हैं। वंस अगेन एक बार फिर सुन लीजिए फ्रेंड्स, बोला जा रहा है प्रॉपर दहन करने के लिए, मतलब पूर्ण रूप से हंड्रेड परसेंट कंबशन करने के लिए। कहने का मतलब ये है, कहने का तात्पर्य इतना है कि हंड्रेड परसेंट कंबशन के लिए किसकी रिक्वायरमेंट होती है। तो फ्रेंड्स एक चीज़ यहाँ पर सुन लीजिए, इसके आंसर कई हो सकते हैं वैसे, लेकिन आप किसके थ्रू जाओगे, आप अपने ऑप्शन के थ्रू जाओगे। उचित जो आपका कंबशन है, तो उचित कंबशन का एक रीज़न ये भी होता है कि आपका जो कोल है, कोल को आप पल्वराइज बना दो। पल्वराइज का मतलब पीस दो उसको, चूर्णित कर दो उसको। जब कोल पल्वराइज हो जाएगा, चूर्णित हो जाएगा, तब भी उसका कंबशन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। पर यहाँ पर कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं आपको दिख रही है कि पल्वराइज कोल, कोल से रिलेटेड कुछ भी नहीं है। तो फ्रेंड जैसा आंसर होगा उस हिसाब से आप देने वाले हो अपना आंसर, मीन्स जैसे ऑप्शन दे रखे होंगे उसके हिसाब से आप क्या करोगे, वहां पर आंसर टिक करोगे। तो अगर हम हंड्रेड परसेंट कंबशन की बात करें तो आप पल्वराइज कोल को ही यूज़ करोगे फ्रेंड्स, याद रखना, इसको भी कहीं पॉइंट आउट कर लेना, लिख लीजिएगा। अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या सही हो जाएगा फ्रेंड्स। अगर हम बात करें कोल, तो कोल के साथ कंबशन, सप्लाई ऑफ फ्यूल की अगर मैं बात करूं, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, इसको भी नोट डाउन करिएगा। अगर हम सप्लाई ऑफ फ्यूल की बात करें, सप्लाई ऑफ फ्यूल, तो सप्लाई ऑफ फ्यूल में क्या होगा फ्रेंड्स, मान लीजिए सप्लाई ऑफ फ्यूल की बात करें तो सप्लाई ऑफ फ्यूल क्या होगा, कोल प्लस एयर। तो अगर कोल के साथ आप एयर नहीं दे रहे हो, वायु नहीं प्रवेश करा रहे हो फ्रेंड्स, या ऑक्सीजन नहीं फ्लो करा रहे हो, तो आप वहां पर कंबंशन नहीं कर पाएंगे, कर पाएंगे। तो उचित कंबंशन के लिए, प्रॉपर कंबंशन के लिए आपके पास कोई ऐसी डिवाइस होना चाहिए जो प्रॉपर क्या करे, ऑक्सीजन को या फिर जो आपकी एयर है उसको क्या करे, सक करती रहे और जो आपका फर्नेस है उसमें वो प्रवाहित करती रहे। तो यहाँ पर देख लीजिए कौन सा ऐसा उपकरण है, इकोनोमाइजर। तो इकोनोमाइजर में वाटर को गर्म किया जाता है फ्रेंड्स, इसको भी नोट डाउन करते हुए चलिएगा। इकोनोमाइजर में क्या किया जाता है, पानी को प्री हीट किया जाता है, वाटर को प्री हीट किया जाता है, इसी को हम वाटर प्री हीटर भी कहते हैं फ्रेंड्स। तो लिखते हुए चलिएगा, वाटर प्री हीटर भी इसको बोला जाता है। सेकेंड है आपका कंडेंसर। तो कंडेंसर में क्या होता है, कंडेंसर में आपकी जो स्टीम है, स्टीम को वाटर में कन्वर्ट किया जाता है, मतलब वेपर टू वाटर यहाँ पर कन्वर्जन किया जाता है। या इसको भी नोट डाउन करिए कहीं, वेपर टू वाटर यहाँ पर कन्वर्जन किया जाता है। अगर कूलिंग टावर की बात करें फ्रेंड्स, तो कूलिंग टावर में क्या किया जाता है, कूलिंग टावर में आपका जो वाटर है उसको रूम टेम्परेचर पर लेकर आते हैं। फ्रेंड्स अगर बात करें हम थर्मल पावर प्लांट की, तो थर्मल पावर प्लांट में जो आपकी स्टीम है, तो स्टीम का इतना ज़्यादा टेम्परेचर होता है, लगभग हंड्रेड, फाइव हंड्रेड फिफ्टी के अराउंड आपका टेम्परेचर होता है। तो इतनी ज़्यादा टेम्परेचर की स्टीम अगर आप ठंडा भी कर लेते हो, उसको वाटर में कन्वर्ट करा लेते हो, फिर भी आपका जो वाटर है उसका बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होगा। तो उस टेम्परेचर को रूम टेम्परेचर पर लाने के लिए हम क्या करते हैं, कूलिंग टावर से उसको पानी को ठंडा करते हैं। तो आपका जो वाटर है, वाटर को कोल्ड करने के लिए या फिर वाटर को रूम टेम्परेचर पर लाने के लिए हम कूलिंग टावर का यूज़ करते हैं। अगर हम बात करें फोर्स ड्राइव, तो आप, आप, आ, जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है उसका Option D is the right answer of the question. तो आपका डी जो आंसर है वो राइट होगा। राइट कैसे होगा? क्योंकि अगर ड्राफ्ट फैन की बात करें, ये आपका एफडी फैन है एक प्रकार का फोर्स ड्राफ्ट फैन है। तो एफडी फैन क्या करता है? एफडी फैन जो एयर है, मीन्स जो आपका वातावरण है, जो आपका एटमॉस्फेयर है, तो एटमॉस्फेयर की एयर को ये क्या करता है? सक करता है और उसको फ्लो कराता है टू द फर्नेस. फर्नेस में उसको फ्लो करा देता है, सर्कुलेट कराता है, जिससे क्या हो कि फर्नेस में कोल तो आप एक एक जगह से इनपुट करा ही रहे हो, दूसरी तरह से आप दूसरी तरफ से आप क्या कराते हो, जो आपकी एयर है उसको सर्कुलेट करा देते हो। जब एयर और आपका जो कोल है दोनों का कॉम्बिनेशन बनता है, दोनों का मिक्सचर बन जाता है, तो अच्छे से वहाँ पर क्या होता है, कंबशन होना शुरू हो जाता है। तो आपका जो फोर्स ड्राफ्ट है वो आपके जो थर्मल पावर प्लांट में उसमें उचित कंबशन के लिए यूज़ किया जाता है कि आपकी प्रॉपर ऑक्सीजन वहाँ पर मिलती रहे। तो फ्रेंड्स एक क्वेश्चन से लगभग पाँच कॉन्सेप्ट निकल रहे हैं। तो फ्रेंड्स इन पांचों कॉन्सेप्ट को लिखते हुए चलिएगा। नाम के लिए ये ट्वेंटी क्वेश्चन है, पर अगर इनको आप वन बाई वन कैलकुलेट करोगे तो लगभग ये हंड्रेड क्वेश्चन से भी ऊपर निकल जाएंगे, क्योंकि हर एक क्वेश्चन के साथ में चार उसके या फिर पांच उसके जो भी जितने भी बनने वाले होते हैं कॉन्सेप्ट, वो सारे के सारे मैं यहाँ पर डिस्कस कर देता हूँ। फ्रेंड्स नेक्स्ट की बात कहें तो नेक्स्ट क्या है आपका, फोर्थ वाला है आपका सुपर हीटर का कार्य होता है। तो आपको पता है सुपर हीटर क्या काम करता है, कई बार ये चीज़ आ गई फ्रेंड्स। तो सुपर हीटर क्या करता है, जो आपकी वेट स्टीम है, जो आपकी मॉइस्चराइज स्टीम है, जो मॉइस्चर कंटेंट स्टीम है, उसको क्या करता है, वो सुपर सैचुरेटेड स्टीम में परिवर्तित कर देता है। तो अब आप ऑप्शन के थ्रू गो थ्रू होइए, ऑप्शन के थ्रू देखिए, ऑप्शन में पहले में क्या बोला गया है, remove moisture from the steam. तो एक सेकेंड इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं फ्रेंड्स, इसको स्क्रॉल डाउन करते हैं, स्क्रॉल अप करते हैं सॉरी। तो यहाँ पर देखिएगा फोर्थ वाले में, फोर्थ वाले में क्या कहा गया है कि जो आपका सुपर हीटर है उसका काम क्या है। तो पहले वाले में आप बोला, पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, remove moisture from the steam. Second में बोल रहा है स्टीम के टेम्परेचर को इंक्रीज करना। थर्ड में बोल रहा है, बोल रहा है वेट स्टीम को सुपर सैचुरेटेड स्टीम में परिवर्तित करना। अब आपके माइंड में एक चीज़ जरूर क्लिक करी होगी, अब वो चीज़ क्या है फ्रेंड्स कि अगर हम बात करें सुपर हीटर की, तो सुपर हीटर कहाँ यूज़ करते हैं, पहले तो लोकेशन उसकी देख लीजिए एक बार। मैं एक बार एक छोटा सा डायग्राम बना रहा हूँ उसके माध्यम से। ये है आपका बॉयलर, यहाँ पर है आपका पंप फ्रेंड्स, यहाँ पर है आपका कंडेंसर, और फ्रेंड्स यहाँ पर है आपका टरबाइन, ये आपका अल्टरनेटर कनेक्टेड है। अगर मैं बात करूँ इस वाले रीजन पर, यहाँ पर है आपका सुपर हीटर, ये है आपका एस एच सुपर हीटर। अब देखिएगा यहाँ से स्टीम निकल रही है, तो मुझको, मैंने आपको कई बार बताया कि जो स्टीम निकल रही है उसमें मॉइस्चर कंटेंट अवेलेबल होता है, मतलब वो नमी वाली स्टीम होती है, वेट स्टीम होती है, गीली स्टीम। वेट का मतलब होता है गीली, तो गीली स्टीम है यहाँ पर जिसमें मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा है। तो सुपर हीटर के थ्रू पास ऑन करेंगे तो पहली चीज़ क्या करेगा सुपर हीटर, पहला जो ऑप्शन है, ऑप्शन में क्या बोल रहा है, पहला ऑप्शन क्या बोल रहा है, पहला ऑप्शन बोल रहा है मॉइस्चर Remove moisture from the steam, तो ये बिल्कुल सही है। स्टीम के मॉइस्चर को बिल्कुल क्या कर रहा है वो, रिमूव कर रहा है। सेकंड क्वेश्चन, सेकंड आंसर क्या बोल रहा है, स्टीम के टेम्परेचर को इंक्रीज कर रहा है, तो ये भी ठीक है। स्टीम का टेम्परेचर कितना होता है बॉयलर से जब निकलती है स्टीम, तो लगभग साढ़े चार सौ होता है। साढ़े चार सौ से वो कितने पर पहुंचा देता है, लगभग पाँच सौ से ऊपर पहुंचा देता है। तो क्या कर रहा है, आपकी स्टीम के जो टेम्परेचर उसको भी इंक्रीज कर रहा है, तो सेकंड भी ठीक हो गया, बिल्कुल करेक्ट। थर्ड में क्या बोल रहा है, वेट स्टीम या गीली स्टीम को सुपर सैचुरेटेड स्टीम में परिवर्तित करना, कर देना या कन्वर्ट कर देना, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो आंसर आपका फोर्थ हो गया friends, all of the above, सारे ऑप्शन आपके ठीक हैं। तो आंसर आपका कौन सा ठीक है, आपका ऑप्शन जो है वो D is the right answer of this question. Next question है आपका फिफ्थ वाला। फिफ्थ वाला जाइए। फिफ्थ वाले में बोल रहा है फ्रेंड्स इंड्यूस्ड ड्राफ्ट फैन का उद्देश्य है। आईडी फैन हो गया। अभी हमने एफडी की बात करी थी फ्रेंड, दो प्रकार के फैन होते हैं हमारे थर्मल पावर प्लांट में, एक होता है आईडी, लिखिएगा इसको नोट डाउन करिए, एक होता है आईडी, एक होता है एफडी। अगर हम आईडी की फुल फॉर्म की बात करें तो आईडी का मतलब होता है इंड्यूस्ड ड्राफ्ट। पहले फुल फॉर्म लिखिए, फिर मैं इसके वर्किंग भी बता रहा हूँ, कार्य भी बता रहा हूँ। इंड्यूस्ड ड्राफ्ट फैन। दूसरा है आपका फोर्स ड्राफ्ट। पहला है इंड्यूस्ड ड्राफ्ट, दूसरा है आपका फोर्स ड्राफ्ट। अगर हम बात करें इंड्यूस्ड ड्राफ्ट की, तो इंड्यूस्ड ड्राफ्ट क्या काम करता है, इंड्यूस्ड ड्राफ्ट जो आपकी आफ्टर कंबंशन जो आपका धुआं निकल रहा है, धुआं बोले तो जो आपकी व्यर्थ गैसेस निकल रही हैं चिमनी के माध्यम में जा रही हैं, तो वो क्या करता है इंड्यूस्ड फैन, इंड्यूस्ड फैन उन व्यर्थ गैसेस को सक करता है फ्रॉम the furnace, furnace से उसको सक करता है और जो आपके चिमनी है उसको ये क्या कर देता है, ट्रांसफ़र कर देता है। तो इसका काम क्या है, जो आपकी व्यर्थ गैसेस हैं उसको सक करना और एटमॉस्फेयर में उसको छोड़ देना थ्रू द चिमनी, चिमनी के माध्यम से। और एफडी का काम क्या है, एफडी का काम लिख लीजिएगा, एफडी फोर्स ड्राफ्ट है। तो एफडी हम क्या करते हैं, एफडी को हम ऐसी जगह पर प्लेस करते हैं जहां पर हमारी जो फर्नेस है वो लगी हुई है। अब एफडी क्या करता है, एटमॉस्फेयर से जो एयर है उसको क्या करता है, ये सक करता है। फोर्स ड्राफ्ट एटमॉस्फेयर की एयर को सक करके और जो आपकी फर्नेस है उसमें क्या करता है, उसमें सर्कुलेट कराता है। किस लिए, आपके कंबंशन ठीक ठाक हो, प्रॉपर कंबंशन के लिए, फॉर प्रॉपर कंबंशन। तो ये दोनों पॉइंट, दो पॉइंट मतलब इस दो पॉइंट से आपके चार क्वेश्चन निकल रहे हैं यहीं से, इसको नोट डाउन करिएगा। अब आते हैं हम अपने फिफ्थ क्वेश्चन पर। फिफ्थ क्वेश्चन क्या बोला देख लीजिए, इंड्यूस्ड ड्राफ्ट फैन का उद्देश्य होता है, क्या उद्देश्य होता है, एयर का फर्नेस में सर्कुलेशन करना। ऑप्शन बी है आपका व्यर्थ गैसों की को भट्टी से निकालना। डी है, सी है आपका वाटर को फीड करना। डी है आपका एस को डिस्पोजल करना। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको तो आप देखते ही कट कर दोगे, ये नहीं है ऑप्शन, ये भी नहीं है ऑप्शन, पर दो में बच्चे फंसेंगे, किसमें किसमें फंसेंगे, तो एयर का फर्नेस में सर्कुलेशन करना और व्यर्थ गैसों को भट्टी से बाहर निकालना। तो अगर बात करें हम एयर का फर्नेस में सर्कुलेशन कराना, तो वो काम किसका, अभी मैंने अभी आपको बताया एफडी फैन का, फोर्स ड्राफ्ट का। तो किसका, इंड्यूस फैन का क्या काम हो गया, इंड्यूस फैन का काम है व्यर्थ गैसों को भट्टी से बाहर निकालना, ठीक है। तो आंसर आपका B is the right answer of the question. तो आप आ जाइए सेकंड सिक्स वाले पर। सिक्स में क्या कहा गया है, कोल प्रिपरेशन में मैग्नेटिक सेपरेटर का वर्क होता है। तो फ्रेंड्स एक चीज़ मैं बता दूं, कोल कोल प्रिपरेशन में बहुत सारे स्टेप्स फॉलो किए जाते हैं, क्योंकि आपको पता है कि जो खान है, खानों से हम क्या करते हैं, कोल को खोदा जाता है, निकाला जाता है। तो खानों से जो कोल निकल रहा है फ्रेंड्स, वो उसका जो यूजेबल है या फिर उसको यूज़ करने का डायरेक्टली हम इसको यूज़ नहीं कर सकते, उसको हमें उसकी प्रॉपर क्या करना है, ट्रीटमेंट कराना है। अगर हम ट्रीटमेंट नहीं कराएंगे तो प्रॉपर ना तो हम उसका कंबशन करा पाएंगे और ना ही उसमें जो जहरीली गैसेस होती हैं, पॉइजनस गैसेस होती हैं, उसको रिमूव कर पाएंगे या रिलीज़ कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो हो सकता है आपका जो पॉल्यूशन है वो बढ़ जाए, पॉल्यूशन कंटेंट बढ़ जाए, साथ के साथ आप उचित मात्रा में हीट का जनरेशन ना कर पाएँ। तो इन सारी चीज़ों को रिमूव आउट करने के लिए हम क्या करते हैं, अपने कोल का प्रिपरेशन कराते हैं। तो उसी में एक स्टेप आती है हमारी मैग्नेटिक सेपरेटर। तो फ्रेंड्स जो कोल है, कोल को हम क्या करते हैं, पहले मैं एक लेआउट ऐसी एक लेआउट बता दे रहा हूँ। ये हॉपर होता हॉपर होता है। हॉपर में क्या करते हैं फ्रेंड्स, हमारे जो क्रिस्टल वाला कोल होता है फ्रेंड्स, अगर आप बना रहे हो ना तो इसको लिखते हुए चलेगा, बहुत हेल्प करेगा ये। ये जो फिगर हैं इनको ऐसे ही अपने बुक में बना लीजिएगा, क्योंकि ये काफ़ी आपके हेल्पफुल रहेंगे। मान लीजिए ये हॉपर है आपका फ्रेंड्स, एक सेकेंड, ये क्या हो रहा है फ्रेंड्स, एक सेकेंड रुक जाइए, मैं इसको ज़रा सा ठीक करता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, ये है आपका हॉपर, ठीक है। यहाँ पर क्या है, इसमें कोल आपका आ रहा है, ठीक है, कोल क्रिस्टल फॉर्म में है कोल। उसके बाद यहाँ पर आपका लगा होगा एक क्रेशर। क्रेशर में क्या होगा, क्रेशर में ये क्रशिंग होगा, पीसा जाएगा फ्रेंड्स। क्रेशर में ऐसे आपके दो सिलेंडर लगे होते हैं जिसके अंदर हम क्या करते हैं, वॉल सिलेंडर होते हैं, ये ये घूमते रहते हैं, रोटेटिंग रोटेशन करते रहते हैं। जब कोल इसमें जाता है तो पिस जाता है। उसके बाद क्या होगा, नीचे आएगा कोल। फिर नीचे क्या होता है, यहाँ पर आपका वाइब्रेटर लगा होता है। वाइब्रेटर क्या करेगा, आगे आगे पीछे मूव करता रहता है, मूव करता रहता है, जिस कारण क्या होगा, आपका जो कोल है वो छन जाएगा। फिर छनने के बाद यहाँ पर लगा होता है नीचे आपका मैग्नेटिक सेपरेटर, यहाँ पर मैग्नेटिक सेपरेटर लगा होता है। तो मैग्नेटिक सेपरेटर की मैं एक बार आपको जूम करके बना दे रहा हूँ। तो ये है मैग्नेटिक सेपरेटर। ऊपर से आपका यहाँ पर कोल गिर रहा है फ्रेंड्स, सेकंड हॉपर से, ये है आपका सेकंड हॉपर। यहाँ से आपका चूर्णित जो कोल है वो गिर रहा है और जो आपका मैग्नेटिक सेपरेटर है वो इधर को मूव कर रहा है। तो होता क्या है फ्रेंड्स, यहाँ देखिएगा, यहाँ कोल पिसा हुआ है, यहाँ पर गिर रहा है कोल आकर पिसा हुआ। अब ये क्या है, ये मैग्नेटिक सेपरेटर है। अब मैग्नेटिक सेपरेटर क्या करेगा, मान लीजिए आपका जो कोल है, कोल में बहुत सारे हानिकारक पदार्थ हो गए, तो यहाँ पर कोल में आपके जो लौह तत्व हैं या फिर लौह पार्टिकल्स हैं, आयरन पार्टिकल्स हैं, वो भी अवेलेबल होंगे। तो क्या करेंगे, अगर आप ऐसे ही लौह पार्टिकल्स को या फिर जो आपके आयरन पार्टिकल्स हैं उसको ऐसे ही बर्निंग कराने के लिए, कंबशन कराने के लिए आप भट्टी में डाल दोगे, फर्नेस में डाल दोगे, तो वो तो बर्न नहीं हो पाएंगे। क्या करेंगे वो, वो रजिस्ट, रजिस्ट करेंगे हीट का। अब जब रजिस्ट करेंगे तो हीट आपको ज़्यादा चाहिए, तो वहाँ पर आपकी हीट क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो उसको रिमूव आउट करने के लिए क्या करेंगे, पहले हम क्या करेंगे, इसके ऊपर उसको गिराएंगे, फिर जब ये चलेगा तो क्या होगा, जो आपके पार्टिकल्स हैं आयरन पार्टिकल्स, वो इस पर चिपक जाएंगे और इधर आकर गिर जाएंगे एक साइड में। यहाँ पर इस साइड में स्टोर करा ली जाएंगे आयरन पार्टिकल्स, और आपका जो प्योर कोल होगा चूड़ित, उसको यहाँ पर आप इकट्ठा कर लोगे। तो I think आप समझ गए होंगे, पूरा समझ, सम, समझाने का प्रयास किया है मैंने फ्रेंड्स इसमें आपको। तो अब आइए क्वेश्चन पर, अब आप आसानी से कर ले जाओगे। कोल प्रिपरेशन में मैग्नेटिक सेपरेटर का वर्क क्या है, तो क्या है, कंकड़ दूर करना, बिल्कुल नहीं है ये। आयरन पार्टिकल्स दूर करना, इस पर विचार करेंगे अभी। डस्ट कलेक्ट करना, नहीं, बिल्कुल नहीं। सैंड को हटाना, बिल्कुल नहीं। तो ये गलत हो गया फ्रेंड्स, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया। आंसर आपका we correct हो गया कि आयरन पार्टिकल्स को रिमूव करना, ठीक है। नेक्स्ट पर आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सेवन नंबर, क्वेश्चन नंबर सेवन है, थर्मल पावर प्लांट में सुपर हीटर के लिए कौन सा कथन सत्य है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाने के मोस्ट प्रोबेबिलिटी है, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं ऐसे क्वेश्चन पूछे जाने की। थर्मल पावर प्लांट में सुपर हीटर के लिए कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए, प्रेशर को, आ, प्रेशर को कम करना, यहाँ पर लिख लीजिएगा प्रेशर को कम करना। ऑप्शन बी, एक सेकेंड फ्रेंड्स, इसमें बढ़ाना है, ठीक है, इंक्रीज करना। फर्स्ट में है आपका प्रेशर को इंक्रीज करना, सेकंड में है आपका प्रेशर को कम करना, थर्ड में है आपका प्रेशर बढ़ाकर बढ़ाना, टेम्परेचर कम करना, और डी है आपका टेम्परेचर को बढ़ाना तथा प्रेशर को कांस्टेंट रखना। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें सुपर हीटर का, तो सुपर हीटर का काम क्या होता है? सुपर हीटर का काम होता है जो आपका टेम्परेचर है उसको बढ़ाना। टेम्परेचर सुपर हीटर में किसी भी प्रकार की आपकी जो प्रेशर है उसका कोई मतलब नहीं है, प्रेशर का कोई काम नहीं, मतलब प्रेशर पर कोई वर्क नहीं, मतलब प्रेशर की कहीं बात नहीं आती है। सुपर हीटर की बात कर रहा हूँ फ्रेंड्स। तो जितना प्रेशर आपका बॉयलर से निकला स्टीम में उतना ही रहना है उस पर, तो आपका जो प्रेशर है वो कांस्टेंट रहेगा, पर आपका जो टेम्परेचर है वो इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़िए। क्वेश्चन नंबर एट क्या बोल रहा है? क्वेश्चन नंबर एट में कहा गया है कौन सा पावर प्लांट का मेन पार्ट नहीं है। फ्रेंड्स मेन पार्ट आपको बताना है कि जो आपका पावर प्लांट है वो मेन, उसका मेन पार्ट कौन सा नहीं है। तो मैं आपको बता दूं, ऑप्शन पहले देखिएगा। ए ऑप्शन क्या है? प्राइम मूवर, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये, तो मेन पार्ट है आपका, ठीक है। मेन पार्ट वो होंगे, मैं एक बार बता दूं, मेन पार्ट वो होंगे जो डायरेक्टली ऊर्जा के जो एनर्जी का जो कन्वर्जन है उसमें डायरेक्टली यूज हो रहे हैं। तो एनर्जी का कन्वर्जन यहाँ भी तो हो रहा है प्राइम मूवर से, तो ये आपका हो गया। साथ के साथ आपका इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर, तो यहाँ से भी जो ऊर्जा है उसका आपका कन्वर्जन हो रहा है, एनर्जी का कन्वर्जन हो रहा है, तो ये भी आपका मेन पार्ट हो गया। हीट रिकवरी सिस्टम, तो हीट को रिकवर करने वाला, ये भी बिल्कुल, ये भी डायरेक्टली आपकी जो एनर्जी है, ऊर्जा है, उसको कन्वर्ट कर रहा है।
कन्वर्ट करने में सहायता कर रहा है या फिर कन्वर्ट डायरेक्टली कर रहा है, तो ये भी मेन पार्ट हो गया। पर अगर हम बात करें पावर फैक्टर इंप्रूवमेंट, तो पावर फैक्टर का कोई मतलब ही नहीं है यहाँ पर हमारे पावर थर्मल पावर प्लांट में, तो हमारा डी ऑप्शन ठीक हो जाएगा इसमें, ठीक है। बोल रहा है नहीं है पार्ट, तो नहीं कौन सा नहीं होगा पार्ट इसका, डी वाला पार्ट फ्रेंड्स नहीं होने वाला है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर नाइन में कहा गया है फ्रेंड्स, इंड्यूस्ड ड्राफ्ट फैन कहाँ लोकेटेड होते हैं। I think आप इस पर थोड़ा सा क्लिक कर गए होगे, माइंड पर आपके क्लिक हो गया होगा ये। तो ऑप्शन के माध्यम से देखते हैं। Top of the chimney, chimney के टॉप पर, bottom of the chimney, chimney के बॉटम पर, middle of the chimney, chimney के मध्य में, कूलिंग टावर पर। तो कूलिंग टावर पर तो हो ही नहीं सकता, पहला तो कट गया। डी वाला आप, आपका ऑप्शन पहले गलत हो गया फ्रेंड्स, पहला गलत। अब देखिए मिडिल चिमनी, तो मिडिल में भी नहीं है, कोई मतलब ही नहीं है मिडिल में लगाने का, दूसरा भी गलत हो गया। बॉटम पर वैसे नहीं लगा सकते, सरफेस पर कैसे लगा दोगे फ्रेंड्स, तो बॉटम पर आप नहीं लगा सकते, बॉटम पर अगर लगा भी दोगे तो कोई फायदा होने वाला है नहीं, तो बॉटम भी गलत हो गया। आपका जो इंड्यूस्ड ड्राफ्ट है वो top of the chimney, chimney के टॉप पर लगाया जाता है। नेक्स्ट है आपका question number tenth, high carbon content coal निम्न में से कौन सा है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बताना है सबसे ज़्यादा कार्बन का कंटेंट किस कोल में मौजूद होता है। तो आपको पता है, मैं एक बार बता दूं, सबसे हाईएस्ट जो कोल है कार्बन का कंटेंट एंथ्रासाइड में होता है, देन आफ्टर बिटुमिनस होगा, उसके बाद लिग्नाइट होगा फ्रेंड्स, उसके बाद पीट कोल होगा। तो अगर हम बात करें सबसे हाईएस्ट कार्बन कंटेंट किस में है, तो ऑप्शन अब आप लगा दीजिएगा, ऑप्शन कौन सा है आपका, सी ऑप्शन करेक्ट है आपका, ठीक है। अगर बात करें इसमें कार्बन की परसेंट, कार्बन कंटेंट कितना होता है फ्रेंड्स, यहाँ से तीन चार क्वेश्चन बन जाएंगे। पहले तो ये बन जाएगा कि हाईएस्ट कार्बन कंटेंट किसमें होता है, तो किसमें होगा, एंथ्रासाइड में होगा। दूसरा क्वेश्चन ये पूछेगा कि एंथ्रासाइड में कार्बन कंटेंट की परसेंटेज कितनी होती है, तो फ्रेंड्स लगभग 95 से एबव, ठीक है, लगभग 90 से एबव मानना, वहाँ पर 90 वाला ऑप्शन हो तो उसको आपको क्लिक करना है। 90% से एबव ही रहती है आपकी कार्बन कंटेंट किसमें, एंथ्रासाइड में। उसके बाद आप तीसरा क्वेश्चन ये पूछ लेगा कि कार्बन की कंटेंट सबसे कम किस में होती है, तो सबसे कम पीट में होती है, पीट जो कोल होता है उसमें होती है। चौथा क्वेश्चन ये पूछ सकता है फ्रेंड्स कि पीट कोल में कार्बन की कंटेंट कितनी परसेंट, कितनी प्रतिशत मात्रा में होता है, तो 50, लगभग 50% से बिलो, लगभग 45 के करीब, तो 50% से कम रहता है आपका पीट कोल में कार्बन की परसेंटेज, और एंथ्रासाइड में होता है लगभग 90%, ठीक है। तो यहाँ से चार पांच क्वेश्चन आप ऐसे बना सकते हो फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा ये सारे इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। नेक्स्ट पर आ जाइए फ्रेंड्स, नेक्स्ट है आपका 11, लो कार्बन कंटेंट कोल निम्न में से कौन सा है। तो अभी मैंने पहले वाले में आपको बता दिया, आपको इसमें कोई शक नहीं होना है कि पीट कोल है, ठीक है। ट्वेल्व पर आ जाइए, ट्वेल्व क्या है, एंथ्रासाइड कोल में कार्बन कंटेंट होता है, मतलब कार्बन परसेंटेज होता है, तो ये भी मैं अभी ऊपर डिस्कस कर चुका हूँ, अबव नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा।
नेक्स्ट पर फ्रेंड्स देखिए जितने मैंने डिस्कस किए वो सारे के सारे यहाँ पर क्वेश्चन है ये, और ये सब पूछे गए क्वेश्चन हैं फ्रेंड्स, तो ये पूछने के बहुत चांसेस हैं। पीट कोल में कार्बन की परसेंटेज होती है बिलो फिफ्टी परसेंट, पचास प्रतिशत से कम। फोर्टीन में बोल रहा है सही क्रम में व्यक्त कीजिए, मतलब इसमें ये पूछ रहा है कार्बन कंटेंट के हिसाब से सही क्रम में व्यक्त कीजिए। तो आपको पता है सबसे ज़्यादा होता है एंथ्रासाइट, फिर बिटुमिनस, फिर लिग्नाइट, फिर आपका peat coal. A B L P, A B L P से याद रखना, A B L P, A बोले तो एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और peat coal, A B L B. Friend दो तीन बार इसको रट्टा लगा लीजिएगा, रट जाएगा आपको A B L B, A B L B. अब आप इससे मैच कर लीजिएगा, एंथ्रासाइट वन वाले तो पहला ऑप्शन पहले पर पहला आएगा, फिर क्या है बिटुमिनस, तो बिटुमिनस फोर्थ पर है तो फोर्थ, एक सेकेंड इसको हटाएं फिर देखते हैं। पहला आप सबसे ज़्यादा किसका होगा, सबसे ज़्यादा होगा वन वाले का, फिर उसके बाद चौथे वाले का, उसके बाद लिग्नाइट ढूंढिए थर्ड है, उसके बाद आपका पीट कोल, पीट है सेकंड, तो आपका ऑप्शन क्या है वन फोर थ्री टू, तो देख लीजिए वन फोर थ्री टू, चौदह बत्तीस, चौदह बत्तीस ढूंढिएगा, वन फोर थ्री टू, तो बी ऑप्शन ठीक है आपका, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो गया फ्रेंड्स। नेक्स्ट पर आ जाइए फिफ्टीन पर, फिफ्टीन में बोला है H P D stand for, मतलब एच पी टी की फुल फॉर्म है। तो एच पी टी फ्रेंड्स मैं आपको बता रहा हूँ कि आप इसको पॉज करके पहले खुद ट्राई करिएगा, हो सकता है आप इसमें से बहुत सारे आंसर आप कर पाएँ, और ये भी बताइएगा कि आपके कितने ऑप्शन ठीक हुए, ईमानदारी से करिएगा क्योंकि फ्रेंड्स एग्जाम में आपको कोई बताने वाला नहीं है, तो खुद इसको सॉल्व करिएगा वीडियो को पॉज करके। एच पी टी क्या है आपका, एच पी टी की फुल फॉर्म है, H P T stand for option A heavy pressure turbine, high pressure turbine, high pressure temperature, highest polluted treatment. तो आपका ये होता है फ्रेंड्स हाई प्रेशर टरबाइन, ठीक है। अगर L P T H P T की बात करें तो एच पी टी होता है आपका हाई प्रेशर टरबाइन, एल पी टी की बात करें तो आपका होता है लो प्रेशर टरबाइन। और ये भी आपसे पूछ लिया गया है कि L P T stand for, तो लो प्रेशर टरबाइन, तो इसका भी ऑप्शन ए ठीक हो गया। फ्रेंड्स नेक्स्ट पर आइए, नेक्स्ट में क्या पूछा गया है, बॉयलर का प्रेशर एटमॉस्फेयर के प्रेशर से होता है। तो फ्रेंड्स कांड से पहला तो वैसे ही गलत हो गया, हम नहीं कह सकते, क्यों नहीं कह सकते, पता रहता है, कह सकते हैं फ्रेंड्स। दूसरा हो गया इक्वल, तो इक्वल तो बिल्कुल ही नहीं हो सकता फ्रेंड्स, आपको पता है अगर इक्वल होगा तो जो आपकी विंड है या फिर जो आपकी गैसेस हैं उनका सर्कुलेशन नहीं हो पाएगा, या फिर हवा एक जगह से दूसरे जगह ट्रैवल नहीं कर पाएगी, या फिर जो वायु है वो एक जगह से दूसरे जगह ट्रैवल नहीं कर पाएगी। आपको पता है जो आंधी आती है फ्रेंड्स, तो आंधी किस किस कारण आती है, जो तूफान आते हैं किस कारण आते हैं, हाई प्रेशर रीजन से या हाई प्रेशर जोन से लो प्रेशर जोन की तरफ हवाएँ चलती हैं, विंड चलती हैं, तब वो तूफान आते हैं। तो इसी प्रकार से अगर इक्वल हो जाएगा तो यहाँ से जो आपकी गैसेस रिलीज हो रही हैं वो रिलीज हो ही नहीं पाएंगे फ्रेंड्स। तो अब हाई तो बना नहीं सकते फ्रेंड्स, अगर हाई बना दोगे तो उल्टा हो जाएगा, जो एटमॉस्फेयर की गैसेस हैं वो प्लांट के अंदर आना शुरू हो जाएंगी या भट्टी के अंदर आना शुरू हो जाएंगे, तो ये तो वैसे ही गलत हो गया। तो ऑप्शन आपका ए ठीक हो गया फ्रेंड्स। अगर आप ऐसे भी निकाल पाएंगे ना तो ये सारे बहुत अच्छे तर्क हैं, इसको नोट डाउन करते हुए चलिएगा क्योंकि ये कहीं ना कहीं यूज़ होने वाले हैं आपके, कहीं ना कहीं ये ज़रूर काम आएंगे फ्रेंड्स। नेक्स्ट पर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर आपका 18 बोल रहा है फ्रेंड्स, 18, एक सेकेंड इसको मैं थोड़ा सा जूम आउट, जूम आउट करता हूँ। 18 क्वेश्चन बोल रहा है फ्रेंड्स, 18 वाले क्वेश्चन में देख लीजिए, थर्मल पावर प्लांट का साइज बढ़ाने से एफिशिएंसी होती है। फ्रेंड्स इसमें पूछा गया है कि जो आपका थर्मल पावर प्लांट है अगर उसकी जो, एक सेकंड मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट और करूँ, बस ठीक है फ्रेंड्स। अगर मैं बात करूं आपका जो थर्मल पावर प्लांट है उसमें पूछा गया है कि आपका जो थर्मल पावर प्लांट है का साइज बढ़ाने से एफिशिएंसी, तो अगर पावर प्लांट का साइज बढ़ा दोगे तो एफिशिएंसी, एफिशिएंसी ऑलरेडी आपकी इंक्रीज हो जाएगी फ्रेंड्स, ठीक है। तो इसका आंसर आपका बी ठीक हो जाएगा। 19 पर आइएगा, थर्मल पावर प्लांट की ओवरऑल एफिशिएंसी है, तो ये आपको बिल्कुल पता होगा, आंखें बंद करके आप लगा सकते हो कि आउटपुट अपॉन इनपुट होती है प्लांट की एफिशिएंसी। तो आउटपुट अपॉन इनपुट ढूंढ लीजिए, आउटपुट कौन सा है, plant output upon plant input, तो ऑप्शन ए आपका ठीक हो गया। 20 पर देख लीजिए, 20 में कह रहा है थर्मल पावर प्लांट में कंडेंसर में कन्वर्ट करता है, कंडेंसर मतलब कन्वर्ट करता है, तो कंडेंसर डैश किसको कन्वर्ट करता है ये देख लीजिएगा। ऑप्शन ए बोल रहा है वेपर, वेपर को वाटर में, ऑप्शन बी बोल रहा है आपका वाटर को वेपर में, ऑप्शन सी बोल रहा है वाटर को, वाटर का वे, वेपराइजेशन, डी बोल रहा है नन ऑफ दीज, तो ये तो वैसे ही गलत हो गया। और वाटर का वेपराइजेशन भी नहीं करता है, और वाटर को वेपर में भी कन्वर्ट नहीं करता है। वाटर को वेपर में कौन कन्वर्ट करता है, यहाँ से एक क्वेश्चन और निकल रहा है फ्रेंड्स, वाटर को वेपर में कन्वर्ट करता है बॉयलर, लिख लीजिएगा। बॉयलर क्या करता है, वाटर को वेपर में कन्वर्ट करता है, और जो आपका कंडेंसर है वो क्या करता है, वेपर टू वाटर कन्वर्जन करता है। अगर तीसरे कॉन्सेप्ट की बात, पहला दो, दो क्वेश्चन यहीं पर निकल रहे हैं, पहला क्वेश्चन निकल रहा है वाटर टू वेपर कन्वर्जन कर रहा है आपका कंडेंसर, और वेपर टू मतलब sorry water to vapour conversion कर रहा है आपका बॉयलर, और वेपर टू वाटर कन्वर्जन कर रहा है आपका कंडेंसर। अब वो ये भी पूछ सकता है कि कंडेंसर क्या करता है, जैसे पूछा है तो आप बता दोगे वेपर टू वाटर कन्वर्जन कर रहा है फ्रेंड्स। तो ये सब सारे कॉन्सेप्ट हैं, इनको लिखते हुए चलिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये 20 क्वेश्चन रहे फ्रेंड्स। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपके जो चैप्टर नंबर सेकंड है उससे लेकर आऊँगा फ्रेंड्स। 20 क्वेश्चन आज करा दिए, 20 क्वेश्चन मैं पहले करा चुका था और लगभग मैंने सारे कॉन्सेप्ट डिस्कस यहाँ पर कर लिए हैं। तो इसको आप एक बार फिर देख लीजिएगा और एक बार फिर देखकर जितने मैंने पॉइंट बोले हैं उनको नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स अब हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। अगर आपको लग, वास्तव में लगता होगा कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए तो इसको लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। Thanks for watching.